Hey guys, I am DK Sonwal and you watching NC for nursing officer. तो फ्रेंड्स, आज हम फिर से एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में, जैसा कि आप सबको पता है कि इंडिया का सबसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स सबसे पहले देने वाला चैनल है NC for nursing officer. तो गाइज, सबसे पहले मैं आपसे कहूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो चलिए गाइज, हमें आज Indira Gandhi institute of medical science Sheikhpura Patna जो वैकेंसीज आई थी आई जी एम एस की, आई जी I am S की जो वैकेंसी थी नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट थी यहाँ पर, तो उसका यहाँ पर एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है। और लेटेस्ट अपडेट्स क्या है वो हम पूरे फुल डिटेल में बात करेंगे। कब आपका एग्ज़ाम है, क्या डेट है, कब से आप एडमिट कार्ड निकाल सकते हो, वो सारी चीज़ें हम यहाँ देखने वाले हैं। तो गाइस चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट होने वाला है, उसके लिए एलिजिबल कैंडिडेट की एक लिस्ट जारी कर दी गई है जो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हो। वहाँ पर आ, टोटल जो स्टूडेंट हैं वो तेरह सौ उनसठ स्टूडेंट एलिजिबल कैंडिडेट्स माने हुए हैं। यहाँ पर ओनली यहाँ पर तेरह सौ उनसठ मतलब साढ़े तेरह सौ के अप्रॉक्स में टोटल स्टूडेंट है ऑल इंडिया से। वो बहुत लो कंपटीशन रहने वाला है, मात्र इतने से स्टूडेंट ने फॉर्म फिल किया है इसके अंदर। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइएगा और वहाँ से आप एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट डाउनलोड करके आप भी देख सकते हो कि टोटल एलिजिबल कैंडिडेट्स कितने हैं। तो वो यही हैं वन थ्री फाइव नाइन, एक हज़ार तीन सौ उनसठ टोटल स्टूडेंट हैं। और यहाँ पर हम जो वीडियो में बात करने वाले थे तो हम इम्पोर्टेंट बात यहाँ कर लेते हैं। नर्सिंग ऑफिसर की बात करनी है हमें ओनली, और उसका एग्ज़ाम आपका आ, होने वाला है वो फोर्थ दिसंबर 2020 को होने वाला है, नाइन ए एम। वेन्यू आपका रहेगा वो ion T C S Pataliputra industrial area Pataliputra Patna, यहाँ आपका एग्ज़ाम रहने वाला है। और आपके जो एलिजिबल एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट है वो 17 नवंबर 2020 को ऑफिशियल वेबसाइट W W dot I G I M S dot O R G पर पब्लिश कर दी गई है इंस्टीट्यूट के द्वारा, और आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हो आप एलिजिबल हो या नहीं हो। और आप तेरह ओ सॉरी तेईस नवंबर 2020 से आप अपने एडमिट कार्ड हैं वो डाउनलोड कर सकते हो। ओके, रिटर्न टेस्ट के लिए जो आपका एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया जाएगा कब, तेईस नवंबर को। और आप ऑफिशियल वेबसाइट से ही डाउनलोड कर पाओगे, वो भी W W dot I G I M S dot O R G dot in इन पर जाकर आप विजिट कीजिए, वहाँ से आप एडमिट कार्ड मिल जाएगा आपको, आप जैसे ही लॉगिन करोगे। एंड कैंडिडेट को एडवाइज किया जाता है कि कोई भी अमेंडमेंट हो सकते हैं इसके अंदर, कोई भी संशोधन किया जा सकता है डेट के अंदर, तो आपको एडवाइस किया जाता है यहाँ पर visit institute website regularly for amendment if any. तो आपको रेगुलरली अपडेट रहने के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहना है। ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको बता दी है। सो I hope आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी friends. Thanks for watching this video guys. फिर मिलेंगे ऐसी किसी न्यू अपडेट्स के साथ।